केंद्रीय विद्यालय संगठन स्नातकोत्तर शिक्षक चयन हेतु पाठ्यक्रम। दोस्तों, ये पीजीटी हिंदी का पाठ्यक्रम है। इस पाठ्यक्रम को ध्यान में रखकर अगर आप पढ़ाई करते हैं तो आपका सिलेक्शन पक्का हो सकता है। ये हिंदी का पाठ्यक्रम है पूरा, ये देख सकते हैं। चलिए मैं ऊपर करके दिखा दूँ। ये देखिए, ये हिंदी का पाठ्यक्रम है। मैं अभी थोड़ा दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। ये देख सकते हैं, यहाँ तक हिंदी का पाठ्यक्रम है, ठीक है। चलिए मैं थोड़ा सा आपको बता बता दूँ। केवीएस हिंदी पीजीटी पाठ्यक्रम, इसमें आपको पढ़ना है हिंदी साहित्य का विस्तृत अध्ययन। आपको आदिकाल से लेकर रीतिकाल के अंतर्गत आपको पढ़ना है काल, परिस्थितियाँ, साहित्य पर उसका प्रभाव, काल एवं परिस्थितियों पर साहित्य का साहित्य पर क्या प्रभाव था वो पढ़ना है। प्रत्येक युग युग के साहित्य की प्रमुख प्रवृत्तियाँ, प्रमुख रचनाकार एवं उनकी रचनाएं, साहित्यिक विशेषताएं, भाषा शैली, ठीक है। यानी प्रमुख जितने भी काल है, रीतिकाल, आधुनिक आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, उस समय की परिस्थितियाँ क्या थी, उन पर उनका साहित्य पर क्या प्रभाव पड़ा, उस युग के प्रमुख कवि कौन से थे, उनकी प्रमुख प्रवृत्तियाँ कौन थी सी थी, विशेषताएं कौन से थे, प्रमुख रचनाकार कौन से थे, उनकी रचनाएं कौन सी है, उनकी विशेषताएं, उनकी शैली आदि जो मुख्य चीज़ें हैं वो आपको पढ़ना है। आदिकाल में मुख्यतः आपको चंदबरदाई, अमीर खुसरो और विद्यापति पर फोकस करना है। भक्ति काल में निर्गुण, भक्ति काल में आपको निर्गुण भक्ति धारा, ज्ञान मार्गीय शाखा, प्रेम मार्गीय शाखा, कबीर, दादू, रैदास, नानक, जायसी, कुतुबन पर मेन फोकस करना है। निर्गुण भक्ति धारा के अंतर्गत आपको पता है ज्ञान मार्गीय, प्रेम मार्गीय आते हैं और इसमें सबसे बड़े कवि कबीरदास जी हैं। इसके अलावा दादू, रैदास, नानक, जायसी, कुतुबन आपको पढ़ना है मेन। इसके अलावा सगुण भक्ति धारा में आपको राम भक्ति शाखा, वैष्णव भक्ति शाखा, इसके अलावा आप कृष्ण भक्ति शाखा भी पढ़िएगा। वैष्णव में कृष्ण आ जाएंगे, लेकिन वैष्णव में राम और कृष्ण दोनों आएंगे, क्योंकि वैष्णव भगवान विष्णु के ही अवतार है, राम और कृष्ण, तो इसलिए आपको कृष्ण भक्ति शाखा भी पढ़िएगा।
देखिए इसमें दिया है सूरदास। सूरदास किस भक्ति शाखा के हैं? तो सगुन भक्ति धारा में तुलसीदास, केशव, सूरदास, मीराबाई, अष्टछाप के कवि मुख्य रूप से आपको पढ़ना है। केशवदास जी वैसे रीतिकाल के कवि हैं, लेकिन भक्तिकाल में इन्होंने भक्तिकाल में इन्हें लिखा गया है। ठीक है, अगला है रीतिकाल। रीतिकाल में आपको रीतिबद्ध, रीतिसिद्ध, रीतिमुक्त कवियों को आपको पढ़ना है। इसमें प्रमुख कवि हैं देव, घनानंद, बिहारी, मतीराम, सेनापति भूषण और पद्माकर। ठीक है, आधुनिक काल देख लेते हैं। आधुनिक काल में आपको पढ़ना है युगीन परिस्थितियाँ, साहित्यिक पृष्ठभूमि, मुख्य विचारधारा, मुख्य साहित्यकार, साहित्यिक रचनाएं, विशेषताएं और भाषा शैली। भारतेंदु युग की में सबसे पहले आपको भारतेंदु हरिश्चंद्र, बालमुकुंद गुप्त, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन, ये मुख्य रूप से पढ़ना है। और द्विवेदी युग में आपको पढ़ना है महावीर प्रसाद द्विवेदी, श्रीधर पाठक, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, मैथिली शरण गुप्त। छायावाद में आपको जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। प्रगतिवाद में आपको पढ़ना है पंत, निराला, नरेंद्र शर्मा, केदारनाथ अग्रवाल, नागार्जुन। ये पंत निराला ये तो छायावाद में ही मिल जाएंगे आपको। प्रयोगवाद में आपको मुक्तिबोध, नेमी चंद जैन, भारतभूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे, गिरिजा कुमार माथुर, रामविलास शर्मा और आगे। नई कविता में आपको भवानी प्रसाद मिश्र, नरेंद्र शर्मा, धूमिल, धर्मवीर भारती और शंभुनाथ सिंह। तो दोस्तों ये आपको मुख्य रूप से पढ़ना है। अब आगे आ जाइए। गद्य साहित्य का विस्तृत अध्ययन, गद्य एवं अन्य विधाओं का प्रारंभ, विकास, प्रमुख प्रवृत्तियां, प्रमुख साहित्यकार, रचनाएं एवं भाषा शैली। निबंध, निबंध पढ़ना है, साहित्य, कथा साहित्य, उपन्यास, कहानी, निबंध, रेखा, एकांकी, रेखाचित्र, संस्मरण, यात्रा वृत्तांत, आत्मकथा, जीवनी, पत्र, डायरी, आलोचना, रिपोर्ट, तार्ज आदि, इन सभी विधाओं का विस्तृत परिचय। दोस्तों इतना देखने के बाद मैं यही कहूँगा कि आप पूरा हिंदी साहित्य पढ़िएगा, क्योंकि ए टू जेड ही syllabus इसमें दिया हुआ है। हाँ, कुछ कवि जिसमें प्रमुख रूप से दिए हुए हैं तो आप चाहे तो अन्य कवियों को ना पढ़ के, लेकिन जो हिंदी साहित्य का इतिहास है क्रमबद्ध अगर आप पूरा पढ़े तो ठीक है। कवियों को विशेष रूप से जो इसमें कवियों के नाम दिए हैं उन पर ज़्यादा फोकस करें, बाकी आप पूरा पढ़े तो सही है। हिंदी साहित्य में काव्य <clears throat> साहित्य पर तीन प्रश्न। निम्नलिखित कवियों की प्रसिद्ध काव्य पंक्तियों में से लिए गए काव्यांशों पर आधारित सप्रश्न व्याख्या, भावार्थ, सौंदर्य, शिल्प, एक वस्तु पर निष्ठ वस्तुनिष्ठ प्रश्न एवं दो विषय पर प्रकार प्रकर प्रश्न। तो इस तरीके से ये <clears throat> यानी गद्यांश भी आपसे पूछे जाएंगे, तो गद्यांश के लिए सब पढ़ लीजिएगा। शिल्प सौंदर्य के लिए अमीर खुसरो, विद्यापति, सूरदास, तुलसीदास, कबीर, जायसी। तो दोस्तों ये पूरा syllabus देखा जाए तो वही सब चीज़ें हैं, भाषा शैली <clears throat> कुल मिला के बार बार चीज़ें वही हैं, बस तरीका अलग है, कवि वही है, तो पूरा पढ़ के सुनाने का कोई फ़ायदा नहीं है। <clears throat> चलिए व्याकरण में देख लीजिए। व्याकरण में आपको शब्द विचार, व्याकरण में यानी हिंदी भाषा का पूरा व्याकरण आप पढ़ेंगे तो ही बेस्ट है। वैसे मैं एक बात देख बता दूं, शब्द विचार, शब्द भंडार, शब्द के भेद, अर्थ, रचना, स्रोत, प्रयोग, प्रयोग की दृष्टि से शब्द भंडार, पर्यायवाची शब्द, विपरीतार्थक शब्द, अनेकार्थिक शब्द, एकार्थी शब्द, शब्द युग्म, शब्द निर्माण, उपसर्ग, प्रत्यय, समास, पद विचार, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, पद भेद, प्रयोग, पद परिचय, वाक्य विचार, वाक्य संरचना, वाक्य भेद, अर्थ, अर्थ एवं रचना की दृष्टि से, वाक्य परिवर्तन, संश्ले वाक्य संश्लेषण, वाक्य विश्लेषण, संधि, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, अपठित गद्यांश। तो दोस्तों मेरे ख्याल से आपको पूरा पढ़ना चाहिए, इस पर विशेष ध्यान ना दें। अगर पूरा पढ़ेंगे तो सारी सी बातें, सारी चीज़ें आ जाएगी, क्योंकि टॉपिक में सारी चीज़ें दी गई है, तो इसीलिए आप सारी चीज़ें पढ़ें, क्योंकि देख सकते हैं सारे बिंदु दिए हुए हैं, कोई ऐसा नहीं है कि छूटा हुआ है। बस ये है कुछ कवि विशेष दे दिए, और कवियों को विशेष पढ़ लीजिए, बाकी हिंदी साहित्य का पूरा इतिहास पढ़िए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। बाकी ये पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।